दोस्तों, Bollywood इंडस्ट्री की एक ऐसी दिग्गज अभिनेत्री है जिनकी अदाएं 80 के दशक में कहर ढाती थी, जिन्होंने अपने फिल्मी करियर में कई नामी अभिनेताओं के साथ काम किया, जिन्हें Amitabh Bachchan की दूसरी पत्नी या रखैल भी कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Rekha की, जिनकी लाइफ विवादों से भरपूर भरी पड़ी है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि Rekha अपनी ज़िंदगी में कई मर्दों से बिछड़ने के बाद इतने लंबे समय से वे अपने शरीर की भूख को किस आदमी का इस्तेमाल करके शांत करती है? दोस्तों, ये बात तो आप अच्छी तरीके से जानते होंगे कि अपनी जवानी के दिनों में Rekha की नज़र किसी भी जवान मर्द पर पड़ जाती थी तो वह उस मर्द से अपने शरीर की भूख शांत करवा कर ही मानती थी, चाहे वह मर्द अक्षय कुमार हो या Amitabh Bachchan. लेकिन आज हम आपको Rekha की ज़िंदगी का एक ऐसा काला सच बताने वाले हैं जिसे जानने के बाद आप भी हैरान रह जाओगे। तो दोस्तों, जानने के लिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें और अगर आप भी Rekha के फ़ैन हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। दोस्तों, Rekha और Vinod Mehra की शादी के दौरान का एक ऐसा किस्सा है जो आज भी प्रचलित है। जब ये दोनों कोलकाता में शादी करने के बाद मुंबई पहुंचे तो Rekha का स्वागत चप्पलों से किया गया। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, क्योंकि Rekha की सास कमला को ये शादी बिल्कुल भी पसंद नहीं थी और जैसे ही Rekha आशीर्वाद लेने के लिए झुकी, उसके तुरंत बाद ही उनकी सास ने उन्हें धक्का दे दिया। उन्होंने Rekha को मारने के लिए चप्पल भी उतार ली थी और घर से बाहर भी निकाल दिया था। जैसा कि हम जानते हैं कि Rekha के माथे का सिंदूर आज भी राज बना हुआ है और लोग जानना भी चाहते हैं कि आखिर Rekha किसके नाम का सिंदूर लगाती है। कुछ लोगों का कहना है कि Rekha Amitabh Bachchan के नाम का सिंदूर अपने माथे पर लगाती है। अब बात आती है सेक्रेटरी Farzana और Rekha के अफेयर की। आपको बता दें कि Rekha को अक्सर इस लेडी के साथ देखा जाता है। कुछ मैगजीन में तो Rekha के बाइसेक्सुअल होने का भी दावा किया गया है। अक्सर Rekha और Farzana के अफेयर के किस्से उड़ते रहते हैं। खबरों के मुताबिक Rekha के संबंध उनके सेक्रेटरी Farzana के साथ है। तो दोस्तों, Rekha को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।